भागलपूर के सबोर थाना च्छित्र में बाढ के पानी में गंगास नान के दौरान तीन बच्चे डूब गए ग्रामिनों की सहायता से एक बच्चे को बचा लिया गया जबकि बाढ के पानी में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई ग्रामिनों ने बताया कि 5-6 की संख्या में बच्चे बाढ़ के पानी में नहाने गए थे इसी दोरान एक बच्चा डूबने लगा जिसको बचाने की क्रम में एक एकर तीन बच्चे गहरे पानी में चले गए जिसमें सुभम कुमार को ग्रामिनों दवारा मौके पर निकाल लिया गया जबकि कृसर कुमार और विसाल कुमार की मौत हो गई ये सभी बच्चे सुल्तानपूर मिलिटी के रहने वाले बताय जाते है काफी खोजबीन करने के बाद ग्रामिनों के द्वाला क्रिस्न और विसाल दोनों के सब को बरामत कर उनके परिजनों को सौब दिया गया सभी बच्चों के उम्रत 10 से 12 साल के बीच बताई जा रही है मौके पर स्चेकड़ो ग्रामिन और सबाहर थाने की पुलीस मौजूद थी बच्चा लोग मतलब गाउं का तो बच्चा जानम के जब होनी होनी आता है तो नहने के लिए आया हुआ था परसमें लोग नहा रहा था कितना बच्चा था यह तो चाक्वाज बच्चा का मतलब बता रहा था कितना कामिर्थी हुआ है दो कामिर्थी हुआ है जगह का नम क्या है यह सुल्तानपुर बिट्टी ललमट यापूल ललमट यापूल ललमट यापूल ललमट यापूल